Hi everyone, welcome to our YouTube channel Black Diamond. तो आज मैं फिर से आप लोगों के लिए एक भूल न जाना सीरीज का वीडियो लेके आया हूँ। इसमें हम लोग ऐसे टॉपिक को डिस्कस करते हैं जिसको लोग अक्सर भूल जाते हैं, जो याद करने में बहुत कठिनाई होता है, उसको हम लोग कोई ट्रिक से, कोई जंतर मंतर से याद करने का कोशिश करते हैं। अभी तक हमने इसको लेके तीन चार टॉपिक शायद बनाया है, मुझे ध्यान नहीं है। और आज मैं आप लोगों के कमेंट को देखते हुए या रिकमेंडेशन को देखते हुए मोस्ट स्केल ऑफ हार्डनेस का वीडियो बना रहा हूँ और साथ में कुछ कुछ और भी चीज़ मैं कोशिश करूंगा कवर करने का। चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो सबसे पहले जो मोस्ट स्केल ऑफ हार्डनेस है, ठीक है, इसके बारे में आपको पता ही होगा कि मोस्ट स्केल ऑफ हार्डनेस होता क्या है। Mohs scale of hardness basically एक से लेकर के दस तक का एक नंबर है। बेसिकली एक, एक से लेकर के दस तक का एक नंबर है, ठीक है। उस नंबर के हिसाब से जितने भी टाइप के रॉक होते हैं, चट्टान होते हैं, उनको अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइड किया जाता है, ठीक। चलिए तो एक एक करके हम लोग बात करते हैं कैटेगरी वाले सभी के बारे में, सभी रॉक के बारे में बात करते हैं, ठीक है। जस्ट अ सेकेंड, पेन का थोड़ा समस्या आ रहा है यार, बाकी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए तो <clears throat> मोस्ट स्केल ऑफ हार्डनेस में हम लोग जानते हैं कि दस एलिमेंट है टोटल, या यूँ कहें कि दस आपके रॉक है, रॉक स्पेसिमेन है, जिसका नाम कुछ इस तरह से है। पहला नंबर पे है टाल्क, दूसरा नंबर पे है जिप्सम, आपको पता ही होगा। तीसरा नंबर पे है आपका, अ, कैल्साइट, कैल्साइट। चौथा नंबर पे है आपका फ्लोराइट या फ्लोस्फर, ठीक है, फ्लोस्फर बोलो फ्लोराइट बोलो एक ही चीज़ है। पांचवा नंबर पे है एपेटाइट, एपेटाइट। छठा नंबर पे ऑर्थोक्लेज, ऑर्थोक्लेज। सातवां नंबर पे है आपका, अ, क्वार्ट्ज, क्वार्ट्ज। आठवां नंबर पे है आपका टोपाज, टोपाज। और नौवां नंबर पे है आपका कोरंडम, कोरंडम। और दसवां नंबर पे है आपका डायमंड। अभी देखो ऐसा है कि इसको याद करने का क्या कोई ट्रिक है? जी बिल्कुल ट्रिक है सर, बिल्कुल ट्रिक है। ट्रिक से हम लोग याद कर सकते हैं। कैसे? देखिएगा, आपको बोलना है ताल जी का फल अपनी ओर कूटो। अभी ये लाइन आपको थोड़ा अटपटा लग रहा होगा, लेकिन इस लाइन से आप याद कर सकते हैं। ताल जी का फल अपनी ओर कूटो। आप इसको हिंदी में भी लिख सकते हैं, ताल जी का फल अपनी ओर कूटो। ताल जी नाम का एक व्यापारी है जो फल बेचता है, उसके हम लोग फल लिए हैं। तो फल लेने के बाद अपनी और कूटो मतलब अपने साइड में लाके उसको कूट रहे हैं, उससे रस निकाल रहे हैं, शराब बना रहे हैं, कुछ कर रहे हैं। तो ताल जी का फल अपनी और कूटो। अब इसको ताल जी का फल अपनी और कूटो, ताल जी का फल अपनी और कूटो, ताल जी का फल अपनी और कूटो, ऐसे रटिएगा तो याद तो हो जाएगा बहुत आसानी से। अब जब आप इसको लिखिएगा तो लिखते टाइम आपको कैसे लिखना है स्पेलिंग, टी ए एल ताल बड़ा, जी वाई बड़ा, ऐसे करके ताल जी, सी ए फॉर का, एफ एल फॉर फल, अपनी ए पी एन आई अपनी, और क्यू यू टी ओ कूटो। अब आपके लिए बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाने वाला है ये वाला पूरा का पूरा तरीका, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाने वाला है ये पूरा का पूरा तरीका। देखिएगा कैसे आसान हो जाएगा, जस्ट अ सेकेंड, हम लोग आते हैं डायरेक्ट उसी पे, ठीक है। ताल जी का फल अपनी और कूटो कहाँ पढ़ा रहे थे, गायब हो गया क्या, एक सेकेंड, चलो शायद वो उड़ गया है पेन लेते साथ, बट कोई बात नहीं, फिर से लिख लेते हैं, उसमें क्या है यार, उसमें क्या है, है ना। तो हमने आपको बताया ताल जी, ताल जी का फल अपनी, ए पी एन आई अपनी, और, और क्यू यू टी ओ कूटो, ताल जी का फल अपनी और कूटो। अब इसमें देखिएगा T A L for talc, talc का नंबर हो जाएगा वन, जी वाई का नंबर हो जाएगा जिप्सम, जी वाई का नंबर हो जाएगा दो, कैल्साइट का नंबर हो जाएगा तीन, सी ए फॉर कैल्साइट, ठीक है। फ्लोराइट का मतलब एफ एल या फ्लोस्पर बोलिए, ये हो जाएगा चार। अपनी ए पी, ए पी मतलब एपेटाइट, एपेटाइट हो जाएगा आपका पाँच, और फॉर ऑर्थोक्लेज, ऑर्थोक्लेज का हो जाएगा छः, क्यू टू, क्यू का हो जाएगा क्वार्ट्ज, क्यू से लिखते हैं ना क्वार्ट्ज, क्यू यू ऐसे करके सात, और ये हो जाएगा टोपाज, टोपाज का हो जाएगा आठ, नौ आपका हो जाएगा कोरंडम का, और दस हो जाएगा, कोई माइका लाल नहीं होगा जिसको डायमंड याद नहीं होगा, गारंटी के साथ कह रहे हैं डायमंड दस मोहस स्केल ऑफ हार्डनेस आपको याद ही होगा, ठीक है। तो ये तो आपको याद ही रहता है, डायमंड और कोरंडम जनरली याद रहता है आदमी को, तो नौवां दसवां आपको ऐसे ही याद कर लेना। तो ताल जी का फल अपनी और कूटो जब आप लिखिएगा तो आपका पूरा का पूरा मोहस स्केल याद हो जाएगा। अगर समझ में नहीं आया तो फिर से एक बार देखिएगा, एक दो बार रिकेप, रिकेप कीजिएगा। मेरी बहुत सारी वीडियोज एकेडमिक वाली पड़ी हुई है, बहुत सारा पड़ा हुआ डब्ल्यू सी एल सीरीज है, बहुत सारा प्लेलिस्ट में जाके तो देखो यार, खजाना मिलेगा आपको। लगातार देखते जाओ वीडियो को, बहुत तैयारी अभी सही है, है ना, बहुत आपका कोशिश कर रहे हैं हम जितना हो सकता है उतना करवाने का, ठीक है। क्योंकि देखो क्लासेस ले रहे हैं, चार चार सौ पाँच पाँच सौ बच्चा को हैंडल करना थोड़ा आसान नहीं है, है ना। और मेरा क्या है कि एक बार जिस पे हम लग गए फिर उसको छोड़ते नहीं है, इसीलिए थोड़ा सा इधर कम टाइम दे पा रहे हैं। तो ऐसा नहीं है कि यूट्यूब का ऑडियंस पे ध्यान नहीं जा रहा है मेरा, है ना, थोड़ा सा समस्या है समय का, नहीं तो सब कोशिश करते करने का, ठीक है। चलो तो अभी ये टॉपिक तो आपका क्लियर हो गया कि चलो तालजी का फल अपनी और कूटो, इसे आप याद कर सकते हैं, ठीक है। अभी अगला थोड़ा सा देखते हैं कि और क्या कोई तरीका है, और क्या कोई चीज़ है जो हम भूलते हैं। जी बिल्कुल भूलते हैं सर, बिल्कुल भूलते हैं। एक चट्टान है, देखिए अगर आपसे पूछा जाएगा कि बताओ डेप्थ के हिसाब से कितने टाइप के चट्टान है, तो उसको आप लोग तीन कैटेगरी में डिवाइड करते हैं, तीन कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। एक होता है आपका वॉल्केनिक रॉक, वॉल्केनिक रॉक, दूसरा होता है आपका हाइपोबेसाल, हाइपोबेसाल, और तीसरा होता है आपका प्लूटोनिक रॉक। पूछता है कि बताओ सरफेस पे कौन सा पाया जाता है, कभी कभार अगर पूछा है तो पूछा यही कि सरफेस पे कौन सा पाया जाता है। देखो यार आप याद रखिए, हम जमीन पर, हम जमीन पर वॉलीबॉल खेलते हैं, हम जमीन पर वॉलीबॉल खेलते हैं। और पानी कहाँ से निकालते हैं सर? हाइड्रो, हाइड्रोजन कहाँ से निकालते हैं, यानी पानी कहाँ से निकालते हैं? पानी निकालते हैं धरती के अंदर से, धरती के अंदर से। और कोई पाप करता है तो हम क्या बोलते हैं उसको? पाप करता है तो बोलते हैं भाई पाप मत करो, पाप मत करो, पाताल में चल जाएगा भाई। कहाँ चल जाएगा? पाताल में चल जाएगा। ये तीन लाइन आपको याद करना है, आपको याद नहीं करना है, पहला भी याद रखेंगे तो दोनों बता देंगे, ठीक है। हम आपको बताएं कि हम जमीन पर वॉलीबॉल खेलते हैं, हम जमीन पर वॉलीबॉल खेलते हैं का मतलब यहाँ पे वॉलीबॉल ये जो शब्द आप देख रहे हैं इसको गौर से देखिए। वॉलीबॉल फोर हो जाएगा आपका वॉल्केनिक, वॉलीबॉल फोर क्या हो जाएगा आपका? वॉल्केनिक हो जाएगा, वॉलीबॉल आपका वॉल्केनिक हो जाएगा। तो वॉलीबॉल का मतलब वॉल्केनिक रॉक। तो कहाँ है भाई वॉल्केनिक रॉक? जमीन पे है। जमीन का मतलब होता है सरफेस पे, यानी सरफेस पे जो चट्टान पाया जाता है वो वॉल्केनिक रॉक पाया जाता है। इग्नियस रॉक का तीन टाइप होता है according to their depth, volcanic rock, hypabasal rock, plutonic rock. मैं सिलिका कंटेंट की बात नहीं कर रहा हूँ, उसके हिसाब से पांच कैटेगरी है भाई साहब, पढ़ते पढ़ते आपको पढ़ाएंगे, है ना। तो जमीन में अगर बात करेंगे तो कौन सा वॉलीबॉल खेलते हैं भैया, तो जमीन में आ जाएगा वॉल्केनिक रॉक। हाइड्रोजन कहाँ से निकालते हैं? धरती के अंदर से, तो बीच वाला जो इंटरमीडिएट लेवल होगा वहाँ पे हाइपोबेसाल पाया जाएगा। Hydrogen, hypobasal, hydrogen, hypobasal, H for hydrogen, high high, देखिए हाई यहाँ है, हाई हाई, है ना, हाई हाई वाला तो अभी एगो ट्रेंड भी चला है। प्लूटोनिक, प्लूटोनिक आप देख रहे हैं यहाँ पे प्लूटोनिक, पाताल में चले जाओगे, पाताल में पी फॉर प्लूटोनिक, पाताल में चले जाओगे, पाताल में, ठीक है, तो ये आ जाएगा। तो ऐसे करके आप याद कर सकते हैं कि भाई वॉल्केनिक रॉक सरफेस में पाया जाता है, हाइपोबेसाल बीच में पाया जाता है, इंटरमीडिएट में, प्लूटोनिक सबसे नीचे पाया जाता है। ये आपको याद हो जाएगा, ठीक, ये आपको याद हो जाएगा। नहीं होएगा गारंटी है, मैसेज कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा कि नहीं याद हो रहा है, तो आपके लिए फिर हम कुछ करेंगे, उसमें क्या है, आप ही के लिए बैठे हैं, कोई दिक्कत नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब एक और चीज़ आता है जूलॉजी में, जूलॉजी में बड़ा कंफ्यूजिंग कंफ्यूजिंग टर्म है। अभी देखो सिलिका होता है हर चट्टान में कुछ ना कुछ, ज़्यादातर जो इग्नियस रॉक होते हैं उसमें सिलिका पर परसेंटेज पाया जाता है, और on the basis of silica percent इसको हम लोग पाँच कैटेगरी में डिवाइड करते हैं, ठीक है। बेसिकली सॉरी चार कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। कौन कौन सा देखिएगा, अगर सिलिका, अगर सिलिका परसेंटेज 45 से कम है उस कंडीशन में इसको हम लोग बोलेंगे अल्ट्रा बेसिक, अल्ट्रा बेसिक, ठीक। इसके बाद अगर सिलिका परसेंटेज 45 से 55 है, 10-10 का गैप रहेगा, तो उस कंडीशन में इसको हम लोग बोलेंगे बेसिक। अगर सिलिका कंटेंट 55 से 65 है, 10-10 का गैप हमने बताया अभी, इसको हम लोग बोलेंगे इंटरमीडिएट, इंटरमीडिएट, ठीक है। इसके बाद अगर सिलिका कंटेंट पैंसठ परसेंट से प्लस है तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, एसिड रॉक बोलेंगे, एसिड रॉक, ठीक है, एसिड रॉक, है ना। चलिए अभी देखिएगा हम लोग इसको याद कैसे करेंगे, इसको समझिएगा। तो देखो ये डाटा तो भाई हम अभी गारंटी दे रहे हैं आपको याद हो गया होगा। नीचे 45 से कम रहेगा तो एक कैटेगरी हो गया, फिर 45 से 55, 55 से 65 और 65 से ऊपर, 45 से कम, 45 से 55, 55 से 65, पैंसठ पैंसठ से ऊपर। इसको याद कीजिएगा तो ये सीक्वेंस तो बड़ा जल्दी याद हो जाएगा। इधर वाला याद करने में दिक्कत है, सबसे नीचे अल्ट्रा बेसिक, फिर बेसिक, फिर इंटरमीडिएट, फिर एसिडिक, ठीक है। एसिड का जो एग्जाम्पल होगा वो आपका हो जाएगा ग्रेनाइट रॉक, ठीक। इंटरमीडिएट का जो एग्जाम्पल हो जाएगा वो हो जाएगा डायोराइट रॉक, ठीक। बेसिक का एग्जाम्पल होगा भुवन बाम यानी बासाल्ट रॉक, और बेसिक का एग्जाम्पल हो जाएगा अल्ट्रा बेसिक का पेरिडोटाइट, पेरिडोटाइट, ठीक है, है ना। चलिए अब इसको याद कैसे करेंगे, है ना। अब इसको याद तो भाई यहाँ तक तो आपको हो गया होगा, ये वाला डाटा तो साइड वाला जो सिलिका परसेंटेज है तो याद हो ही गया होगा, और एसिड बेसिक वाला याद हो ही गया होगा, नहीं होगा तो एक दो बार देखिएगा तो याद हो जाएगा। चट्टान कैसे याद करेंगे, तो मेरे साथ बोलिएगा भुवन बाम, भुवन बाम, भुवन बाम तो याद हो गया होगा, बीबी, इसको क्या बोलते हैं शॉर्ट में, बीबी की वाइंस, देखे होंगे चैनल। <clears throat> तो बीबी का मतलब होता है भुवन बाम। तो B for basic, B for basalt, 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 B for basic, B for basalt. ये तो याद हो जाएगा, गारंटी दे रहे हैं आपको, याद हो गया होगा। B for basic, B for basalt, यानी बेसिक रॉक का एग्जाम्पल क्या है, बासाल्ट। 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 तो याद हो गया होगा सर। अब आते हैं एसिड पे। तो देखो जो ताजमहल है हमारा, ताजमहल, ताजमहल हम लोग पढ़ते हैं कि संगमरमर से बना है, संगमरमर से बना है, ठीक है। तो इसी तरह से जो ताजमहल है वो संगमरमर से बना है। बहुत सारा मॉल आप देखे होंगे ना, तो मॉल के बाहर में जो पार्किंग होता है उसमें ग्रेनाइट पत्थर लगा रहता है, ग्रेनाइट पत्थर, ठीक है।
ग्रेनाइट पत्थर। हम लोग को पता है कि आजकल एसिड रेन होता है, क्या होता है हमारा एसिड रेन होता है पॉल्यूशन के कारण। तो एसिड रेन के कारण ग्रेनाइट पत्थर जो है वो आपका थोड़ा सा कमजोर हो जाता है। एसिड रॉक के कारण ग्रेनाइट पत्थर कमजोर हो जा रहा है, एसिड रेन के कारण ग्रेनाइट पत्थर कमजोर हो जा रहा है, एसिड रेन के कारण ग्रेनाइट पत्थर कमजोर हो जा रहा है। एसिड रॉक का एग्जाम्पल ग्रेनाइट, एसिड रॉक का एग्जाम्पल ग्रेनाइट, एसिड रॉक का एग्जाम्पल ग्रेनाइट, है ना, एसिड रॉक का एग्जाम्पल ग्रेनाइट, ठीक है। इंटर दिया, इंटर दिया, क्या बोल रहे हैं हम, इंटर दिया पूछते हैं ना भाई, टेंथ दिया, उसी तरह पूछ रहे हैं इंटर दिया। इंटर दिया मतलब intermediate rock diorite, intermediate rock diorite, intermediate rock diorite, inter दिया, इंटर दिया, इंटरमीडिएट रॉक डायोराइट, इंटर दिया, इंटरमीडिएट रॉक डायोराइट। अब एक आपको याद करना है भाई, ultra basic peridotite, ultra basic peridotite याद कर सकते हैं आप, ठीक है, है ना, ultra basic peridotite, ultra basic है ना पेरिडोटाइट, है ना, अल्ट्रा पर, अल्ट्रा पर ऐसे करके भी याद कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। चलिए तो अभी एक बार हम फिर से आपको रिकैप करवा दे रहे हैं कि आपने अभी तक क्या पढ़ा और आप अभी इसको याद कैसे करेंगे। तो हम आपको क्या बताएं, हम आपको सबसे पहले बताएं एसिड रेन होता है कहाँ, ग्रेनाइट पत्थर खराब हो जाता है, एक तो ये बोले हैं। फिर बोले भुवन बाम, यानी कि जो बेसिक रॉक है वो क्या है, बी से भुवन, बी से बाम, बी से बासाल्ट, ठीक है, ये आपका बेसिक रॉक हो गया। हमने पूछा, हमने कहा कि इंटर दिया, इंटर क्या दिया, इंटरमीडिएट रॉक जो होगा वो क्या हो जाएगा, डायोराइट हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद हमने कहा, आपको बताया अल्ट्रा बेसिक, अल्ट्रा बेसिक वाला हमने क्या बताया, अल्ट्रा बेसिक का हमने बताया कि अल्ट्रा जो है पर, अल्ट्रा पर पेरिडोटाइट, पेरिडोटाइट, ऐसे करके आपका ये एग्जाम्पल तो याद हो गया होगा दिमाग में, इसको एक दो बार रिपीट कीजिएगा याद हो जाएगा, ठीक है। चलिए अभी हम लोग इसको थोड़ा सा देखते हैं। तो हमने बताया कि 45% से कम वाला है, क्या कम है भाई, सिलिका परसेंट, सिलिका परसेंट 45 से कम है। इसके बाद हम बताया सिलिका परसेंट 45 से कितना, 10 का 10 का गया 55। फिर बताया सिलिका 55 से कितना, 10 का गया 65। फिर ऊपर वाला में 65 से प्लस सिलिका कंटेंट। तो अब पहला वाला नीचे वाला चले शुरू करते हैं, नीचे है अल्ट्रा बेसिक, फिर आएगा बेसिक, फिर आएगा इंटरमीडिएट, फिर आएगा एसिड, एसिड रॉक ग्रेनाइट, यानी एसिड में एसिड रेन होता है तो ग्रेनाइट खत्म हो जाता है। इंटर दिया, इंटर दिया, इंटर दिया diorite, basic B for Bhuvan, B for balm यानी कि basalt, B for basic, B for basalt, ultra basic यानी पेरिडोटाइट। तो ये भी आपको याद हो गया होगा, आई होप, उम्मीद करते हैं आपको ये सीरीज वाला वीडियो मजा आ रहा होगा, ठीक है। तो याद करने के लिए ये सब ट्रिक का अपना सकते हैं आप। एक बार मुझे टाइम देखने दीजिए, अच्छा थोड़ा समय का अभाव के कारण अभी इतना ही कर रहे हैं। तो ऐसे ही छोटा-छोटा टॉपिक मैं लेके आऊँगा आपके लिए जो आप भूल जाते हो। और ऐसा नहीं है यार कि मेरा Black Diamond चैनल में जाके एक बार देखो तो सही कि कितना कुछ पड़ा हुआ है। इंस्ट्रूमेंट से लेकर के, एमसीक्यू वीडियो से लेकर के वीडियो लेक्चर, बहुत कुछ पड़ा हुआ, जाके देखिए तो सही, जाके देखिए तो सही, बहुत कुछ पड़ा हुआ आपके लिए। और एक चीज़ आपको बताना चाहते हैं, अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं है तो कर दीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। और एक चैनल है अपराइट एडुकेशन, अपराइट एडुकेशन, उसमें नॉन टेक्निकल वाला वीडियो मैं बना रहा हूँ, आप सर्च कर सकते हैं या वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूंगा। अपराइट एडुकेशन में जाके आप क्लिक कीजिएगा तो वहाँ पे बहुत सारा वीडियो ऑप्शन ओपन हो जाएगा। वहाँ पे ज्योग्राफी वाला पोर्शन मैं करवा रहा हूँ, क्योंकि मेरा जो भी स्ट्रॉन्ग पोर्शन मैं वही लेके चल रहा हूँ, बाकी नॉन टेक्निकल वाला उसमें बहुत सारा वीडियो मिल जाएगा, तो आप जाके उसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। मैनुअली कह रहा हूँ मैं आपसे, है ना। चलिए, बाकी आपकी मर्जी है, क्योंकि नॉन टेक्निकल अगर आप कहीं और से भी कर रहे हैं तो कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि मेरे से ज्योग्राफी पढ़ें या कुछ कुछ स्पेशल टॉपिक पे वीडियो चाहिए नॉन टेक्निकल का, तो जाके देख सकते हैं, वहाँ कुछ कुछ वीडियो पड़ा भी है मेरा। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए keep watching, keep supporting, till then जय हिंद।